स्री दुर्गास अप्तस्ती नवम अध्याय निशुब वद्ध मैं अर्ध नारीश्वर के स्री विग्रह की निरंतर शराण लेता हूँ उसका वर्ण, वंधूक, पुस्प और स्वर्ण के समान रक्त बीद मिश्रित है वो अपनी भुजाओं में सुंदर, अक्षमाला, पाश, अंकुस और वर्ण, मुद्रा धर्ण करता है अर्ध चंदर उसका अभूशन है तथा वो तीन नेत्रों से शुशोवित है राजा ने कहा भगवन, आपने रक्त बीद के वद से संबंद रखने वाला देवी चरित्र का यहदृत महत्म मुझे बतलाया अब रक्त बीद के मारे जाने पर अत्यंत क्रोध में भरे हुए शुम्ब और निशुम्ब ने जो कर्म किया, उसे मैं सुनना चाहता हूँ रिशी कहते हैं राजन, युद्ध में रक्त बीस तथा अने देतियों के मारे जाने पर शुम्ब और निशुम्ब के क्रोध की सीमा न रही अपनी विशाल सेना इस प्रकार मारी जाती देख, निशुम्ब अमर्स में भरकर देवी की और दोड़ा, उसके साथ असुनों की प्रधान सेना थी उसके आगे पीछे तथा पार्शुभाग में बड़े बड़े असुर थे जो क्रोध से ओट चबाते हुए देवी को मार डालने के लिए आये बहा पराकर मी शुम्ब भी अपनी सेना के साथ मात्रिगणों से युद्ध करके ग्रोध वस चंडिका को मानने के लिए आप पहुँचा तब देवी के साथ शुम्ब और निशुम्ब का घोर संग्राम चड़ गया वे दोनों दैति मेगों की भाती बाणों की भेंकर विरिष्टी कर रहे थे उन दोनों के चलाएवे बाणों को चंडिका ने अपने बाणों से के समूं से तुरंत काड़ डाला और शुस्त्र समूं की वर्षा करके उन दोनों दैति पत्यों के अंगों को गुप में भी चोट पहुचाई निशुम्ब ने तीगी तलवार और चमकती ही ढ़ाले कर देवी के शरेष्ट वहान सेंग के मस्तक पर प्रहार किया अपने वहान को चोट मूचने पर देवी ने शुरप प्रनामक बान से निशुम्ब की शरेष्ट तलवार तुरंती काड़ डाली और उसकी धाल को भी जिसमें आठ चांद जड़े थे खंड़ खंड़ कर दिया, धाल और तलवार के कड़ जाने पर उस अशुर ने शक्ति चलाई, किंतो सामने आने पर देवी ने चक्र से उसके भी दो टुकड़े कर दिये, अब तो निशुम्ब क्रोध से जल उठा और उस जितानों ने देवी को मारने के लिए शुर उठाया, किंतो देवी ने समीब आने पर उसे भी मुक्य से मार कर चूर कर दिया, तब उसने गदा गुमा कर चंड़ी के उपर चलाई, परंत बहभी देवी के तिशुर से कट कर भश्म हो गई, तदंतर दैतिरार निशुम्ब क वो फरसा हाथ में लेकर आते देख, देवी ने पान समों से घायल कर धरती पर सुला दिया, उस बहिंकर महा प्राकरमी भाई शुम्ब के धरासाई हो जाने पर शुम्ब को बड़ा ग्रोध हुआ, और अंबिका का बच करने के लिए वह आगे बढ़ा, रत पर बैठे बैठ लेही, उत्तम आयुदों से शुशोवित अपनी बड़ी बड़ी आठ अनपम भुजाओं से शुमूंचे आकास को ढखकर वो अद्बुत शुभा पाने लगा, उसे आते देख देवी ने शंक बजाया और धनुस की प्रत्यंचा का भी अत्यंत दुस्थ शब्द किया, अकाश, प्रत्यवी और दसों भुजाओं, दिशाओं को गुंजा दिया, फिर काली ने अकाश में उचलकर अपने दोनों हाथों से प्रत्यवी पर आघात किया, उससे ऐसा वहिंकर शब्द हुआ, जिससे पहले के सभी शब्द शान्त हो गए, तत्पस्चास शिवदुत देवी ने देत्यों के लिए अमंगल जनक अठास किया, इन शब्दों को सुनकर समस्त असुर थर्रा उठे के तो शुम्ब को बढ़ा करोध हुआ, उस समय देवी ने जब शुम्ब को लक्ष करके कहा, ओ दुरात्मन, खड़ा रहो, खड़ा रहो, तभी आकास में खड़े वजरपात के समान भयानक शब्द हुआ, जिसने अन्य सब शब्दों को जीत लिया, शुम्ब के चलाए हुए बाणों के देवी ने और देवी के चलाए हुए बाणों के शुम्ब ने अपने भेंकर बाणों दोरा सैगड़ों और हजारों टुकड़े कर दिये, तब ग्रो चंडिका को आच्छादित कर दिया, तब दुर्गम पीडा का नाश करने वाली भगोती दुर्गा ने कुपित होकर अपने बाणों से उन चक्रों तथा बाणों को काड़ गिराया, यह देख निशुम्ब दैतिसिना के साथ चंडिका का वद करने के लिए हाथ में गदा ल चाली, शूल से विदिन हो जाने पर उसकी चाती से एक दूसरा महाबलिय वें महाप्राक्रमी पुरुष खडी रह, कडी रह, कडी रह, कहता वा निकला, उसके निकलते हुए पुरुष की बात सुनकर देविया ठठा कर हस पड़ी और खटग से उन्होंने उसका मस्तक काड फिर तो वह पृथिव पर गिर पड़ा, तदनतर सेह अपनी दाड़ों से अशुरों की गर्दन कुचल कर खाने रगा, यह बड़ा भेंकर द्रिश्य था, उदर काली तथा शियुदूती ने भी अन्यानी दैतियों का भक्षन आरम किया, कौमारी की शक्ति से विदीन होकर कितनों का पृथिव पर कचूमर निकल गया, वैश्नवी ने भी अपने चक्र से दानों के टुक्डे कर डाले, एंदरी के हाथ से छूटे हुए वजर से भी कितने ही प्राणों से हाथ दो बैठे, कुछ अशुर्थ नस्ट हो गए, कुछ उस महायुद में से भाग गए, त कुछ